अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Guyton chapter number 63 और इस पार्ट के अंदर हमने पढ़ना है functional types of movements in GI tract, यानी कि Gastro-Intestinal tract के अंदर किस किस किस्म की मूवमेंट होती है। तो जीआई ट्रैक में ना दो तरह की मूवमेंट्स होती हैं। एक होती हैं प्रोपल्सिव मूवमेंट्स जो कि आगे की तरफ पुश करती हैं कंटेंट को, और दूसरी होती हैं मिक्सिंग मूवमेंट्स जो कि मिक्स करती हैं कंटेंट को, जीआई ट्रैक के कंटेंट को। दो तरह की मूवमेंट्स हैं, एक प्रोपल्सिव मूवमेंट्स और एक है मिक्सिंग मूवमेंट। प्रोपल्सिव आगे की तरफ पुश करती हैं और मिक्सिंग मिक्स करती हैं। अच्छा, प्रोपल्सिव मूवमेंट्स अब होती किस तरह जी? प्रोपल्सिव, प्रोपल्सिव मूवमेंट जो है ना बेसिकली वो पेरिस्टाल्टिक रिफ्लेक्स ही होती हैं। पेरिस्टालसिस आपने काफ़ी दफ़ा पढ़ा होगा, आपको पता होगा कि पेरिस्टालसिस क्या होती है कि एक वेव की तरह की मूवमेंट होती है जो कि एक पॉइंट से शुरू होती है और दूसरे पॉइंट पे आगे की तरफ मूव करके चली जाती है और वो कंटेंट को आगे की तरफ खींच के ले जाती है, पुश करके ले जाती है, उन्हें कहते हैं पेरिस्टाल्टिक रिफ्लेक्स। मगर अगर मैं आपसे एग्जैक्टली पूछूं कि पेरिस्टाल्टिक रिफ्लेक्स में एग्जैक्टली क्या होता है and put it into words, तो then it becomes little tricky. So let's discuss that. अब पेरिस्टाल्टिक रिफ्लेक्स में होता यह है कि सबसे पहला स्टेप है कि जो भी कंटेंट आया गट में उसने या तो वहां पे डिस्टेंशन की, या उसने वहां पे केमिकल इरिटेशन की, या फिर उसने वहां पे फिजिकल इरिटेशन की। तो distension, chemical irritation, physical irritation की वजह से गट के अंदर स्टिमुलेशन होती है। अब जैसे ही स्टिमुलेशन हुई तो साथ ही जो एंटेरिक नर्वस सिस्टम है वो एक्टिवेट हो गया। Enteric nervous system is the intrinsic nervous system of gut, ठीक है, वो एक्टिवेट हो गया। अब जैसे ही इंट्रिंसिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हुआ तो उसने क्या किया, उसने जिस तरह की ये सपोजिटली ये गट थी, ठीक है, इस जगह पे कोई फूड आया और इस जगह पे होनी थी हल्की थोड़ी सी डिस्टेंशन। जैसे ही डिस्टेंशन हुई तो इंट्रिंसिक नर्वस सिस्टम यहाँ का एक्टिवेट हो गया, इस गट के पार्ट का। और इंट्रिंसिक नर्वस सिस्टम ने क्या किया, जहां से जिस एरिया पे डिस्टेंशन हुई थी उसके बिल्कुल पीछे टू टू थ्री सेंटीमीटर्स का सर्कुलर मसल जो है वो कॉन्ट्रैक्ट कर गया। जिस एरिया पे डिस्टेंशन हुई, एंटेरिक नर्वस सिस्टम स्टिमुलेट हुआ, एग्जैक्टली उस एरिया से जस्ट पीछे टू टू थ्री सेंटीमीटर्स का जो सर्कुलर मसल का एरिया था वहां पे सर्कुलर मसल ने कॉन्ट्रैक्ट करके कुछ इस तरह की शक्ल बना दी, एक कॉन्ट्रैक्टाइल रिंग बना दिया। तो क्या हुआ जी कि जहां से डिस्टेंशन उसके जस्ट पीछे कॉन्ट्रैक्टाइल रिंग बन गया। अब होगा क्या कि ये जो कॉन्ट्रैक्टाइल रिंग है ये आहिस्ता आहिस्ता आगे की तरफ मूव करना शुरू कर, ये जो था ना मूव, अब ये रिंग आहिस्ता आहिस्ता आगे की तरफ मूव करना शुरू कर देगा। अब ये रिंग जैसे जैसे आगे मूव करेगा इसके अंदर जितना भी कंटेंट है ना उसे आगे की तरफ पुश करके ले जाएगा, ठीक है। तो रिंग क्या हुआ, कॉन्ट्रैक्टाइल रिंग मूव्स फॉरवर्ड। जब फॉरवर्ड मूव करता है तो उसके सामने जितना भी मटेरियल है ना उसको five to ten centimetres towards anal direction push कर देता है।
ठीक है, तो 5 to 10 centimetre towards anal direction push कर, यानी कि ये है ना, यहाँ से डिस्टेंशन हुई तो यहाँ से कंस्ट्रक्शन हुई, तो यहाँ से अब ये कॉन्ट्रैक्टाइल रिंग 5 टू 10 सेंटीमीटर, खुद ये 2 टू 3 सेंटीमीटर कहता ना, तो 5 टू 10 सेंटीमीटर इस सारे कंटेंट को पुश करके आगे की तरफ ले जाएगा ये कॉन्ट्रैक्टाइल रिंग। ठीक है, अच्छा एक और मजे का पॉइंट है, वो ये है कि आप, आप कहें जी कि ये कॉन्ट्रैक्टाइल रिंग जो हमने ये बनाया है, ये कॉन्ट्रैक्टाइल रिंग इस तरफ ही क्यों मूव कर रहा है, ये ऊपर की तरफ ही क्यों, क्यों नहीं मूव कर रहा, और ये कंटेंट को टुवर्ड्स एनल डायरेक्शन ही क्यों पुश करता है, ये ऊपर की तरफ क्यों नहीं पुश करता था? तो इसकी रीज़न कुछ नहीं है, इसकी रीज़न सिर्फ ये है कि हम कहेंगे जी कि जो माइंटेरिक नर्वस सिस्टम है ना, ये इंट्रिंसिकली ये बस पोलराइज हुआ हुआ है टुवर्ड्स, uh, एनल डायरेक्शन। ठीक है, तो अगर वो पूछे क्यों, तो आपने कहा नहीं जी enteric nervous system is intrinsically खुद ही से it is polarise towards anal direction. ठीक, अच्छा ये तो आगे की तरफ ये मूव कर जाएगा, मगर एक बड़ी मज़ेदार पॉइंट है, वो मज़ेदार पॉइंट है ये, वो है रिसेप्टिव रिलैक्सेशन के वाला। तो जब भी ये आगे की तरफ मूव करता है, down stream towards the anus move करता है, तो जिस पार्ट की तरफ मूव करी जाता है, इस जिस पार्ट की तरफ भी ये मूव करेगा, उसके अगले पार्ट में, कि इसके पीछे कॉन्स्ट्रिक्शन हुई है, कॉन्ट्रैक्शन हुई है, इसके अगले पार्ट में ऑटोमेटिकली रिसेप्टिव रिलैक्सेशन हो जाएगी। यानी अगला पार्ट कहेगा कि लो जी लो आ गया मेरे पास कंटेंट आ गया सारा डाइजेस्ट करने के लिए, एब्जॉर्ब करने के लिए, तो चूंकि मेरे अंदर आ रहा है तो जनाब वेलकम वेलकम आए, मैं रिलैक्स करता हूँ ताकि आराम से सारा कंटेंट यहाँ पे आ जाए। तो पीछे इसके कॉन्ट्रैक्शन है और आगे इसके रिलैक्सेशन ऑटोमेटिकली होती जाएगी, जिसे हम कहते हैं रिसेप्टिव रिलैक्सेशन। ठीक है, तो अब ये कहानी, अच्छा तो फिर इस तरह सारी कहानी से food is propelled towards anus. ठीक है, अगर हम इसकी डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन देखेंगे तो ये मूवमेंट कुछ इस तरह, यहाँ पे है ये आगे मूव कर गई, यहाँ पे है ये आगे मूव कर गई, इस तरह था ना। अभी देखना एकदम से यहाँ से आगे की तरफ मूव कर, कर जाएगा लाइक दिस, तो ये वो रिंग इसको खींच के यहाँ तक ले आए, तो ये हो गई मूवमेंट जी हमारी पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, जो कि बेसिकली प्रोपल्सिव मूवमेंट है। ठीक है, अच्छा ये जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट है जो हमने डिस्कस की है, और इसकी जो anal direction of movement of this peristalsis है, इन्हें कलेक्टिवली हम कहते हैं law of gut. So what is the law of gut? Law of gut है जी कि पेरिस्टाल्टिक रिफ्लेक्स, मैंने थोड़ा जूम कर दिया, peristaltic reflex plus the anal direction of movement of peristalsis, इन्हें हम कलेक्टिवली कहते हैं लॉ ऑफ गट। ठीक है, तो peristaltic reflex and anal direction of movement of peristalsis, they are collectively known as law of gut. तो ये तो हो गया जी प्रोपल्सिव मूवमेंट हमारी। अब इसके बाद हमारे पास है जी मिक्सिंग मूवमेंट्स। ये मिक्सिंग मूवमेंट क्या करती हैं भाई? मिक्सिंग मूवमेंट इस तरह है कि अभी मैंने पीछे में डिस्कस किया था कि यहाँ से कॉन्ट्रैक्शन हुई, वो कंट्रैक्शन फूड को आगे की तरफ ले गई, मगर अगर यहाँ से मैं इसको बंद कर दूं, मिसाल के तौर पर ये कोई वाल्व है, सॉरी, ये कोई स्फिंक्टर आ गया, ठीक है। अब अगर ये स्फिंक्टर को मैं बंद कर दूं आगे से, इसको यहाँ पे मैं दरवाज़ा लगा दूं, बंद कर दूं, तो क्या होगा? ये कॉन-, ये सारा कंटेंट आगे जाएगा, मगर यहाँ से इसको टक्कर मार के आगे तो नहीं निकल जाएगा ना। ये कंटेंट आगे जाएगा मगर पीछे से कॉन्ट्रैक्शन आएगी, आगे जाएगा, आगे जाएगा, और यहाँ से फिर घूम के ये यहाँ से भी ऊपर से पीछे आ जाएगा, यहाँ से भी पीछे आ जाएगा। तो, तो क्या होगा, इससे इस सारे कंटेंट की मिक्सिंग हो जाएगी। तो मिक्सिंग मूवमेंट का एक तरीका तो यही है कि फॉरवर्ड प्रोपल्सिव मूवमेंट जो है, जो कि इस तरह ये पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट से जो फॉरवर्ड प्रोपल्सिव मूवमेंट है, अगर इसको मैं ब्लॉक कर दूं किसी स्फिंक्टर से तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये फूड मिक्स होना शुरू हो जाएगा, पीछे से पुश होगा और आगे से स्फिंक्टर होगा तो वो आपस में ही मिक्स होना शुरू हो जाएगा। तो forward propulsive movement when blocked by sphincter it results into churning and mixing of intestinal contents. आपने इसको इस तरह बनाया, आपने कहना है whenever the forward propulsive movement is blocked by a sphincter, it results into churning and mixing of the intestinal contents. ठीक हो गया। अच्छा, तो ये तो होगी एक तरीका मिक्सिंग मूवमेंट का। दूसरा तरीका मिक्सिंग मूवमेंट का क्या है? दूसरा तरीका ये है भाई कि ये आने है, ये है ना इंटेस्टाइन, ये तो अभी तक तो हमने डिस्कस किया था कि यहाँ से कॉन्ट्रैक्शन शुरू हुई, ऐसे एक, एक फ्लो में आगे चलती रही, चलती रही, चलती रही। तो इसके अलावा एक और तरीका भी है मिक्सिंग मूवमेंट्स का, वो ये है लोकल इंटरमिटेंट कॉन्स्ट्रिक्टिव कॉन्ट्रैक्शंस जो कि मुख्तलिफ पार्ट में हो रही हैं। मिसाल के तौर पे अगर इसके अंदर सारा कंटेंट है, उसको हमने मिक्स करना है, आगे नहीं भेजना, सिर्फ मिक्स करने की बात हो रही है। अगर सारे कंटेंट को हमने मिक्स करना है तो क्या होगा, पहले इस पॉइंट पे कॉन्ट्रैक्शन होगी, उसके बाद ये नहीं कि यही कॉन्ट्रैक्शन आगे चली, नहीं नहीं, फिर इस पॉइंट पे हो गई, फिर कभी इस पे हो गई, कभी फिर पीछे हो गई, कभी आगे हो गई। तो एक सिंक में कॉन्टिन्यूस कॉन्ट्रैक्टाइल मूवमेंट रिंग की नहीं हो रही, अलबत्ता मुख्तलिफ पॉइंट्स पे कभी रिंग अपीयर हो जाता है, फिर कभी दूसरे पॉइंट पे अपीयर हो जाता है, फिर पहले वाले पॉइंट पे फिर से अपीयर हो जाता है। तो कभी यहाँ से, जैसे कभी यहाँ पे, यहाँ पे जैसे ही कॉन्ट्रैक्टाइल अपीयर होगा तो यहाँ पे फूड थोड़ा सा मिक्स होगा ना, फिर पर उसके बाद क्या होगा, पीछे की तरफ, अ, दोबारा रिंग अपीयर हो जाएगा, फिर इससे पीछे हो जाएगा, फिर यहाँ पे हो जाएगा। तो इस तरह, अ, there is chopping and shearing of the content. कहते हैं हम किसी local intermittent constrictive contractions occur every few centimetres in the gut wall after every 5 to 30 seconds. हर 5 से 30 सेकंड के बाद ये कॉन्ट्रैक्शन आएगी। The new contraction, constriction occur at other points in the gut, आगे भी हो सकता है, पीछे भी हो सकता है, कहीं भी। Chopping and shearing the contents, तो इस तरह मिक्सिंग भी हो जाती है। तो by this we have, uh, finish this part. See you in next part.